मैं 16 संकेतों की बात करूंगा जो बताते हैं कि आपके शरीर को ज्यादा न्यूट्रिएंट्स की जरूरत है। प्रॉब्लम यह है कि जब मैं आपको ये जानकारी दूंगा, आप अपने दोस्तों, परिवार के सदस्यों और पड़ोसियों का आकलन शुरू कर देंगे। अगर आप ऐसा करने वाले हैं तो थोड़ा बचकर रहें। कभी कभार ऐसा करने से लोग गुस्सा हो जाते हैं। उदाहरण के लिए अगर आप किसी इंसान को बताएंगे कि उसकी नाक या स्किन पर कोई प्रॉब्लम है तो उन्हें बुरा महसूस हो सकता है। हम 16 संकेतों की बात करने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि लोगों में न्यूट्रिएंट्स की कमी क्यों हो जाती है। हो सकता है कि आप न्यूट्रिएंट्स से भरपूर फूड्स नहीं खा रहे हैं, हो सकता है कि आप ऐसी मिट्टी में उगाए गए फूड्स खा रहे हैं जिसमें सही न्यूट्रिएंट्स मौजूद नहीं हैं, हो सकता है कि आप पानी में उगाए गए फूड्स खा रहे हैं जिन्हें हाइड्रोपोनिक फूड्स कहते हैं। जेनेटिक कमजोरी के कारण भी आप में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो सकती है। अगर आपके पेट में एसिड की कमी है तो आप कुछ चीजों को ब्रेक डाउन नहीं कर पाएंगे, जैसे कि प्रोटीन्स, और आप मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। मान लेते हैं कि आपका गॉल ब्लैडर नहीं है या आपको गॉल ब्लैडर की प्रॉब्लम है तो आप विटामिन ए, डी, ई और के अब्सोर्ब नहीं कर पाएंगे। चलिए अब संकेतों की बात करते हैं। नंबर एक पर है नाखूनों का नाजुक होना। प्रोटीन की कमी इसका एक आम कारण है। घोड़ों में ये बेहद आम प्रॉब्लम है क्योंकि घोड़ा तब तक खाता है जब तक कि उसे पर्याप्त प्रोटीन नहीं मिल जाता। कभी कभार घास में बहुत ज्यादा कार्बोहाइड्रेट मौजूद हो सकती है। ऐसा आमतौर पर वसंत ऋतु में दिखाई देता है जब घोड़ा पर्याप्त प्रोटीन प्राप्त करने के लिए बहुत ज्यादा घास खाने लगता है। इस प्रोसेस में वो बहुत ज्यादा कार्ब खा बैठता है। हम इंसानों के साथ भी यही प्रॉब्लम है। हम तब तक खाते हैं जब तक कि हमें पर्याप्त प्रोटीन नहीं मिल जाता। उदाहरण के लिए अगर आप चिप्स खाते हैं जिसमें कोई प्रोटीन नहीं है तो उस चिप्स के कई पैकेट खाना आपके लिए बहुत आसान रहेगा क्योंकि हम प्रोटीन की जरूरत पूरी करने के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं। नंबर दो पर है ब्लू स्क्लेरा, जिसका मतलब ये हुआ कि आप में आयरन की कमी है, आपको अनीमिया है। इस स्थिति में आपकी आंखों का सफेद हिस्सा नीला पड़ने लगता है। आपको यहाँ पारदर्शी कोलेजन दिखाई देता है, जिससे हमें आपके ब्लड का एक ऐसा हिस्सा दिखाई देता है जो नीला होता है। अगर आपकी दाईं स्कैपुला हड्डी के टॉप पर आपको दर्द होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके गॉल ब्लैडर के कारण आप में बाइल की कमी है। अगर आप में बाइल की कमी होगी तो आपके गॉल ब्लैडर में स्टोन बनने लगेंगे। अगला संकेत टेटनी है। इस स्थिति में आपकी बाईं आंख के नीचे या हाथ की मांसपेशी फड़कने लगती है। ये मैग्नीशियम की कमी को दर्शाता है। मैग्नीशियम शरीर में कैल्शियम को नियमित करने का काम करता है। मैग्नीशियम की कमी के कारण मांसपेशियां नॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पाती हैं और आपकी नर्व की उत्तेजना बढ़ने लगती है। इसी वजह से आपकी बाईं आंख और दूसरी मांसपेशियां फड़कने लगती हैं। आपकी स्किन पपड़ीदार होने लगती है। ओमेगा थ्री की कमी इस प्रॉब्लम का कारण है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आप बहुत ज्यादा ओमेगा सिक्स खा रहे हैं क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के साथ मुकाबला करते हैं। बहुत ज्यादा omega six soy oil, corn, canola, cotton seed, safflower या सनफ्लावर ऑयल में मौजूद रहता है। इनके बजाय आपको फिश ऑयल जैसे कि कॉड लिवर ऑयल खाना चाहिए। अगला संकेत है हाई ब्लड प्रेशर। पोटेशियम की कमी हाई ब्लड प्रेशर का सबसे बड़ा कारण है। पोटेशियम आर्टरीज की संरचना को सपोर्ट करता है। ये आर्टरीज को मुलायम बनाने में मदद करता है। पोटेशियम एड्रीनलिन और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी कि फ्लाइट या फाइट कार्यप्रणाली को कम करने में मदद करता है क्योंकि इसके कारण आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है।
इसके साथ ही पोटेशियम शरीर में फ्लूइड को भी नियमित करने में मदद करता है, खासकर ये सोडियम को संतुलित करता है। अगला संकेत है बहुत ज्यादा चिंता करना। विटामिन बी वन की कमी के कारण आपको चिंता का सामना करना पड़ता है। अगर आप विटामिन बी वन लेंगे तो आपको बेहद शांत महसूस होगा और आपकी चिंता दूर होने लगेगी। अगर आपको किसी चीज की चिंता है तो आपको वो चिंता कम महसूस होगी। अगला संकेत हाइपरथायराइडिज्म है। बोरोन की कमी के कारण आपको इसका सामना करना पड़ता है। अगर आप बोरोन ले रहे हैं तो मैं सलाह दूंगा कि आप इसके साथ सभी ट्रेस मिनरल्स भी लें। ऐसा करके आप में किसी दूसरे ट्रेस मिनरल की कमी नहीं होगी क्योंकि ये सभी एक साथ मिलकर काम करते हैं। बोरोन कई चीजों में इस्तेमाल किया जाता है। ये बोरेक्स में मौजूद रहता है, जो कपड़े धोने वाला एक डिटर्जेंट है। बोरोन आपकी हड्डियों की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। ये मैग्नीशियम का अब्सोर्ब होना बढ़ाता है। ये शरीर की इन्फ्लेमेशन भी कम कर सकता है। मैग्नीशियम उस इंसान के लिए भी अच्छा है जिसे हाइपरथायरॉयड की प्रॉब्लम है। अगला संकेत है हाइपोथायराइडिज्म। इस कंडीशन में आपके शरीर में सेलेनियम की कमी हो जाती है। टी फोर से टी थ्री के कन्वर्शन में सेलेनियम आपकी मदद करता है। टी थ्री को थायराइड हार्मोन का एक्टिव फॉर्म कहते हैं। जब हाशिमोटो की बात आती है, आपके दिमाग में सेलेनियम का ख्याल आना चाहिए। अगले संकेत की बात करें तो आपके कूल्हे के जोड़ या दूसरे जोड़ों से चटकने की आवाज आती है। अगर आपको भी इसका सामना करना पड़ रहा है तो विटामिन डी थ्री की कमी इसका कारण है। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको कम से कम बीस हजार आयु या उससे ज्यादा विटामिन डी थ्री की जरूरत पड़ेगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि विटामिन डी थ्री का एक दिलचस्प काम ये भी है कि ये आपके जोड़ों को फिर से बनाने का काम करता है। ये इसका एक बेहतरीन फायदा है। टेस्टोस्टेरोन की कमी अगला संकेत है। जिंक की कमी इसका सबसे बड़ा कारण है। जिंक से आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ने लगेगा। बहुत ज्यादा अनाज खाने से आप में जिंक की कमी हो सकती है क्योंकि अनाज में फाइटिक एसिड मौजूद होता है। बहुत ज्यादा रिफाइंड शुगर खाने से भी आप में जिंक की कमी हो सकती है। जिंक पाने के लिए आप रेड मीट, शेलफिश या सी फूड्स खा सकते हैं। अगले संकेत की बात करें तो आपके बाल उगने में बहुत ज्यादा समय लेने लगते हैं। इस सिचुएशन में आपके शरीर में मैंगनीज नाम के ट्रेस मिनरल की कमी हो जाती है। जब भी आप ट्रेस मिनरल लें तो मैं आपको सभी ट्रेस मिनरल्स का एक ब्लेंड लेने की सलाह दूंगा। अगले संकेत की बात करें तो आपके बाल समय से पहले सफेद होने लगते हैं। आमतौर पर विटामिन बी फाइव की कमी इसका कारण है। विटामिन बी फाइव आपके एड्रेनल ग्लैंड्स के लिए भी अच्छा है। आप अपने एड्रेनल को जितना ज्यादा सपोर्ट करेंगे आपको उतना ही कम स्ट्रेस रहेगा। विटामिन बी फाइव कैटालेस नाम के एंजाइम को भी सपोर्ट करता है। कैटालेस एंजाइम शरीर में इकट्ठा होने वाले हाइड्रोजन पेरोक्साइड को साफ करने का काम कर सकता है। लाल या सूजे हुए मसूड़े अगला संकेत हैं। विटामिन सी की कमी इसका कारण है। बहुत ज्यादा शुगर खाने से भी आप में इसकी कमी हो सकती है क्योंकि विटामिन सी और शुगर एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं।
आपको कच्चे साउर क्राउट से सबसे ज्यादा विटामिन सी मिल जाएगा। आपको कमजोरी का भी एहसास हो सकता है और सोडियम की कमी इसका कारण है। उसके लिए आपको ज्यादा समुद्री नमक खाना चाहिए। आखिरी संकेत की बात करें तो आपकी स्किन में चोट के निशान उभरने लगते हैं। विटामिन के वन की कमी इसका कारण है। अगर आप न्यूट्रिशन की कमियों के विभिन्न संकेतों की अधिक जानकारी चाहते हैं तो उसके लिए आप ये दिलचस्प वीडियो देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।